दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Spare Part Wala डॉट इन पर। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हम आर्मेचर के बारे में और जो कि लगता है आर्मेचर अपने सिलाई मशीन में। आप सभी के घरों में सिलाई मशीन होंगी और आपके दुकान में जो है सिलाई मशीन रिपेयरिंग करने के लिए हमेशा एक ना एक बार आती होंगी। अगर सिलाई मशीन का आर्मेचर ख़राब हो जाता है तो आपको कन्फ्यूजन होता है कि आर्मेचर हमें कौन सा डालना चाहिए, किस तरह का आर्मेचर रहता है, उसके सब मैं डिटेल्स भी बताने वाला हूँ कि सिलाई मशीन के आर्मेचर किस तरह रहते हैं, उसको कैसे जानें और आपको अच्छे से अच्छा आर्मेचर कैसा मिलेगा, ठीक है। तो ये देखिए, ये मेरे हाथ में जो आर्मेचर है ये सबसे बेस्ट आर्मेचर है और ये सबसे घटिया आर्मेचर है। देखिए, ठीक है, आप दोनों को क्वालिटी देखिए। ये जो आपको ब्लू वाला दिख रहा है ये सबसे घटिया आर्मेचर है और ये सबसे बेस्ट आर्मेचर है, ठीक है। इन दोनों को देख के आपको तो पूरा समझ में आएगा कि कौन सा आर्मेचर अच्छा है और कौन सा आर्मेचर बुरा है। तो बात करते हैं मार्केट में इसकी प्राइस क्या रहती है। अगर देखिए, आर्मेचर को पहचानने के लिए आपको दो तीन पॉइंट का ध्यान देना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट तो ये जो यहाँ पे कोर लगी हुई है, ये एल्यूमिनियम की है या फिर कॉपर की है, ठीक है। और दूसरी बात जो है, इसमें हम देखें ये जो है स्टेटर इसका ये सी सी आर सी में है या फिर मारुति में है। मारुति यानी अपना पुराना वाला ही होता है स्टैम्पिंग है। तो स्टैम्पिंग कौन सी लगी हुई है, मारुति वाली है या फिर सी आर सी वाली है, ठीक है। दो पॉइंट हो गए। उसके बाद इसकी जो फिनिशिंग है, शॉफ्टिंग है, शॉफ्टिंग की क्वालिटी है वो किस तरह से है। देखिए, ये जो घटिया क्वालिटी मैंने बताया था, इसकी शॉफ्टिंग देखिए और इसकी शॉफ्टिंग देखिए, चमक है इसमें और इसकी क्वालिटी देखिए, प्लास्टिक की भी क्वालिटी में डिफरेंस आ रहा है। पीछे से भी देखिए इसमें डिफरेंस है। तो इन सभी पॉइंट्स को अगर नज़र रखते हैं तो इसमें प्राइस को डिफरेंस आता है। तो ये देखिए, ये ये एक टाइप से, लेकिन ये जो है बहुत ही कम यूज़ आता है मार्केट में। सबसे ज़्यादा चलने वाला सिलाई मशीन का आर्मेचर ये मॉडल है। तो आपको स्विंग ब्राउन करके नाम से आता है, ये स्विम ब्राउन नाम से आता है। ये आप अगर ख़रीदने जाते हैं मार्केट में तो स्विम ब्राउन आर्मेचर देने बोलेंगे तो आपको ये ईजिली मिल जाता है, ठीक है। और अब आपको अगर मार्केट में ये नहीं मिल रहा है तो हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है। वेबसाइट का नाम है Spare Part Wala डॉट इन। आप उस वेबसाइट से खरीद सकते हैं और हमारा Android App भी है, उससे भी खरीद सकते हैं। ये आर्मेचर आपको होलसेल मार्केट में 180 से 220 में मिलता है और ये आर्मेचर आपको 220 से 250, 260 तक मिलता है। इसमें और इसमें 20 रुपये का डिफरेंस रहेगा। ये और ये भी क्वालिटी सेम ही है, दोनों ही घटिया क्वालिटी के आर्मेचर है। ये जो आर्मेचर है ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का आर्मेचर है और ये आर्मेचर आपको 220 के ऊपर ही मिलता है और ये है दो सौ, दो सौ बीस के नीचे मिलेंगे और 180 के ऊपर मिलेंगे। और ये बात कर रहा हूँ मैं कॉपर के बारे में। इसी में एल्यूमिनियम का आर्मेचर लेते हैं तो वो आपको इससे भी सस्ते में पड़ जाएगा, 120, 130, 140 तक मिल जाता है। और सिलाई मशीन में जो है वो दो ही तरह के आर्मेचर फिट आएंगे। ये देखिए, मैं दोनों ही तरह के आर्मेचर मेरे हाथ में, बस ये दो ही आर्मेचर के टाइप से आप अगर देखें तो समझ जाएंगे ये आर्मेचर किस तरह से है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं कुछ इस तरह के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।